Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे कक्षा सात के विषय एसएसटी के अर्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र को। जी हाँ, बिल्कुल सही समझ रहे हैं। तो यहाँ आपकी जो अर्धवार्षिक परीक्षा स्टार्ट होने वाले हैं थर्टीन दिसंबर से, उसी से रिलेट हम आपके अर्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न एसएसटी का लेकर आए हैं कक्षा सात के लिए। तो यही पेपर आपका एग्जाम पैटर्न जो एग्जाम पेपर होने वाले हैं उसमें मिलने वाला है आपको। तो यहाँ हम स्टार्टिंग से लेके एंड तक के सभी क्वेश्चन के आंसर विद डिटेल लेकर आए हैं, ठीक है। तो इसे याद कर लीजिए ताकि आपके जो पूर्णांक है बयालीस अंक, बयालीस में से बयालीस अंक आपको प्राप्त हों। यहाँ प्रश्न संख्या एक से बीस तक के प्रत्येक प्रश्न है एक अंक के, इक्कीस से छब्बीस तक के है दो अंक के और सत्ताईसवां और अट्ठाईसवां प्रश्न आपका मिलेगा पाँच अंक का। तो कंठस्थ कर लीजिए इस पेपर को, क्योंकि यही पेपर मिलने वाला है ताकि आप अपनी कक्षा में उचित स्थान प्राप्त कर सकें। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, सामंत कौन थे? तो आंसर लिख देंगे, सामंत थे राजा के अधीनस्थ बड़े भूस्वामी। ऑप्शन ए को करेक्ट कर देंगे। भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक था बाबर, तो यहाँ ऑप्शन ए को करेक्ट कर देंगे। थर्ड है, मध्याह्न भोजन की व्यवस्था की योजना सर्वप्रथम किस राज्य में प्रारंभ की गई? तमिलनाडु राज्य में। ऑप्शन ए को करेक्ट कर देंगे। फोर्थ है, सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाएं कौन चलाता है? तो यहाँ लिख देंगे ऑप्शन बी, सरकार। फिफ्थ क्वेश्चन है, समस्त विश्व में गृह कार्य करने की मुख्य जिम्मेदारी है स्त्री की, तो यहाँ ऑप्शन सी को करेक्ट कर देंगे। सिक्स्थ है, निम्न में से कौन सा मानवीय पर्यावरण का घटक है? धर्म, तो यहाँ ऑप्शन बी को करेक्ट कर देंगे। सेवेंथ है, क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई, औसत ऊंचाई है तेरह किलोमीटर, ऑप्शन सी को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट एट क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य पक्षी है, राज्य पक्षी है हमारे राजस्थान का गोडावन, ऑप्शन बी को करेक्ट कर देंगे। नाइन्थ क्वेश्चन है, चंदेरिया सीसा सस्ता शोधक यंत्र किस जिले में स्थापित है? आंसर लिख देंगे चित्तौड़गढ़, ऑप्शन ए को करेक्ट कर देंगे। टेंथ है, जल संरक्षण हेतु सिंचाई की उत्तम विधि है, कौन कौन आ, कौन सी है जल संरक्षण हेतु सिंचाई की उत्तम विधि? बूंद बूंद सिंचाई व फव्वारे द्वारा। इससे क्या होता है, पानी की बचत भी होती है, पूरे खेत में पानी उचित व्यवस्था से पहुंच भी जाता है। तो यहाँ लिखेंगे बूंद बूंद सिंचाई व्यवस्था या फव्वारे द्वारा, ठीक है। तो यहाँ अब जो जनरली खेतों में देखा जा रहा है, बूंद बूंद सिंचाई व्यवस्था के द्वारा ही सिंचाई की जा रही है। नेक्स्ट आपको मिलेगा सारणी में दिए गए शब्दों में से उचित शब्द का चयन करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ आपको सारणी में कुछ शब्द दिए गए हैं, तो इन शब्दों का यूज करते हुए हमें नीचे दिए गए स्थानों को पूर्ति करनी है। तो चलिए देखते हैं। इलेवेंथ है, रिक्त स्थान वह संस्थान है जहाँ दस्तावेजों और पांडुलिपियों को संग्रहित किया जाता है। तो कहाँ किया जाता है? अभिलेखागार में। तो यहाँ ऑप्शन जो सेकंड है आपका उचित शब्द लिख देंगे हम यहाँ अभिलेखागार। ट्वेल्व है, रिक्त स्थान दिल्ली सल्तनत की एकमात्र स्त्री शासक थी, कौन थी? रजिया।
नेक्स्ट थर्टीन है, काबुल अकबर की सौतेले भाई रिक्त स्थान के राज्य की राजधानी थी, मिर्जा हाकिम। फोर्टीन है, पर्यावरण हमारे जीवन का क्या है, आधार है, तो यहाँ आधार लिख देंगे। फिफ्टीन है, वायु में उपस्थित जल वाष्प की आर्द्रता मात्रा क्या कहलाती है, आर्द्रता कहलाती है। जल वाष्प की जो मात्रा होती है ना वायु में उपस्थित, उसे क्या कहते हैं, आर्द्रता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिलेगा, सत्य असत्य कथन की पहचान कीजिए, सिक्सटीन टू ट्वेंटी क्वेश्चन, जिसमें आपको कथन बताना है कि वह सत्य है या असत्य है। सिक्सटीन है, सन सात सौ के बाद के काल के संबंध में अभिलेख नहीं मिलते हैं, ये सत्य नहीं है, असत्य है, क्योंकि सात सौ के बाद भी काल के संबंध में अभिलेख मिलते रहे हैं, तो यहाँ ये इसे लिख देंगे असत्य। सेवनटीन है, भारत एक अधिनायक तंत्रीय देश है, तो यह भी बात सत्य नहीं है, भारत एक लोकतांत्रिक देश है। एटीन है, मुख्यमंत्री की सलाह से राज्यपाल अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, जी हाँ सत्य है। नाइनटीन है, संविधान कहता है कि स्त्री और पुरुष होने के आधार पर भेदभाव किया जा सकता है, जी नहीं, संविधान ऐसा नहीं कहता कि स्त्री पुरुष होने पर भेदभाव किया जाए। ट्वेंटी है, नाइट्रोजन वायु में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस है, जी हाँ नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा पाई जाती है वायुमंडल में, तो यहाँ सत्य लिख देंगे। नेक्स्ट आपको मिलेगा दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, आपको कुछ प्रश्न पूछे जाएँगे जिनके आंसर देने हैं। इक्कीसवां प्रश्न है, पांडुलिपि तैयार करने के चार कर चरण कौन से हैं? तो चार चरण लिख देंगे, कागज तैयार करने वाला, पेज तैयार करने वाला, लिखने वाला, पेज साफ करने वाला। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, बीमारियों से बचाव के लिए हमें कौन कौन सी स्वास्थ्य सेवाएँ आवश्यक है? बीमारियों से बचाव के लिए हमें स्वास्थ्य केंद्र, अस्पताल, परीक्षणों के लिए प्रयोगशालाएं, एंबुलेंस की सुविधा, ब्लड बैंक इत्यादि सेवाएँ आवश्यक है। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, समाज लड़के और लड़कियों में किस प्रकार अंतर करता है? तो यहाँ लिखेंगे, लड़के के जन्म पर खुशी व लड़की के जन्म पर दुख प्रकट किया जाता है। लड़कों को छोटी उम्र में खेलने व पढ़ने की छूट दी जाती है, जबकि लड़कियों को घरेलू कार्य में लगा दिया जाता है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, मानव निर्मित पर्यावरण की चार उदाहरण दीजिए। तो मानव निर्मित पर्यावरण के उदाहरण है जैसे फसल उत्पादन, पशुपालन, औद्योगिक कार्य, भवन मक, भवन मकान बनाना इत्यादि। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, आर्द्र दिन में गीले कपड़े सूखने में अधिक समय लेते हैं क्यों? तो क्योंकि आर्द्र दिन में वायु में जल वाष्प की मात्रा अत्यधिक होती है, इसलिए आर्द्र दिन में कपड़े सूखने में अधिक समय लेते हैं। छब्बीसवां क्वेश्चन है, आयात निर्यात का परिभाषा एवं महत्व को समझाइए। तो यहाँ लिखेंगे आयात, जब कोई देश से किसी दूसरे देश से कोई माल अपने घरेलू बाजार में बेचने के लिए खरीदता है तो वह इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, आयात कहते हैं। जैसे हमारा भारत किसी दूसरे देश से लेगा ना कोई सामान और यहाँ पर बेचेगा तो उसे आयात कहते हैं। निर्यात क्या होता है, जब एक देश किसी दूसरे देश को अपने यहाँ से उत्पादित वस्तुओं को बेचता है, अगर हम अपनी वस्तुओं को बेचे किसी दूसरे देश को तो वो क्या कहलाता है, निर्यात कहलाता है।
जैसे सबसे ज़्यादा हमारे देश से निर्यात होता है चाय का। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, विधायक कौन होते हैं, मुख्यमंत्री तथा उसके मंत्रिमंडल का निर्माण किस प्रकार होता है? तो सबसे पहले देखते हैं विधायक कौन होते हैं। विधानसभा के सदस्य को विधायक यानी एमएलए कहा जाता है। इसका अर्थ मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है। विधायक जनता का प्रतिनिधित्व करता है। जिस राजनीतिक दल के विधायक आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों में जीत जाते हैं वह सत्ताधारी दल कहलाता है। ठीक है, आधे से अधिक अगर निर्वाचन क्षेत्रों में उन, उस दल के विधायक जीत जाते हैं तो वह सत्ताधारी दल कहलाता है। चुनाव के बाद सत्ताधारी दल के विधायक अपने नेता का चुनाव करते हैं जो मुख्यमंत्री कहलाता है। इसके बाद मुख्यमंत्री मंत्रियों का चयन करता है। चुनाव के बाद राज्य का राज्यपाल मुख्यमंत्री व अन्य मंत्रियों की नियुक्तियां करता है। और लास्ट क्वेश्चन देखेंगे ट्वेंटी एट क्वेश्चन, चाप झील क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन तो ये है। सेकंड है भूकंप का मापन किस प्रकार किया जाता है। सबसे पहले समझेंगे चाप झील। नदी के मोड़दार मार्ग पर बहने से मोड़दार मार्ग बन जाते हैं जिन्हें विसर्प कहते हैं। इसके बाद इन विसर्पों पर लगातार अपरदन व निक्षेपण हो जाते हैं शुरू। समय के साथ विसर्प लूप नदी से कट जाते हैं और एक अलग झील बनाते हैं जिसे चाप झील कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे, भूकंप का मापन एक यंत्र से किया जाता है जिसे भूकंप लेखी कहते हैं। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। जिस भूकंप की तीव्रता 2.0 अथवा उससे कम होती है उसका प्रभाव नहीं के बराबर होता है। जिस भूकंप की तीव्रता पाँच पॉइंट दशमलव होती है तो यहाँ पाँच दशमलव जीरो होती है तो वह वस्तु के गिरने से क्षति पहुंचा सकता है। जिस भूकंप की तीव्रता छः दशमलव शून्य होती या इससे अधिक होती है तो वह बहुत शक्तिशाली होता है। तो इस तरह से ये था कक्षा सात के विषय एसएसटी का कंप्लीट अर्द्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र। उम्मीद है आपको पूरा प्रश्न पत्र अच्छे से समझ आया होगा। उम्मीद है हम आ, ये उम्मीद करते हैं कि पूरा जो प्रश्न पत्र है आपके एक से लेकर अट्ठाईस तक के प्रश्न आप सभी को लर्न कर लीजिए और अपनी आने वाली एग्ज़ाम में इन्हें लिखें इसी तरह से, ताकि आपके जो पूर्णांक है बयालीस से बयालीस अंक प्राप्त हों। और स्कूल राज थ्योरी ये कामना करता है कि आप अपनी कक्षा में टॉप कर सकें। हम आपकी कक्षा में टॉप करने के लिए आपके लिए लगातार इसी तरह के वीडियोज़ लाते रहते हैं जो कि आपकी कक्षा से इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये भी आपका अर्द्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र है। उम्मीद है आपको आ, समझ आया होगा। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम फिर मिलते हैं अगले और नेक्स्ट वीडियो में आपकी कक्षा से इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।